इसको बड़ी खबर है।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए इस वक्त Jammu Kashmir के अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के रविंदर रैना हैं और कल दिल्ली के अंदर जो है एक बड़ी बैठक हुई है Jammu Kashmir को लेकर, जिसको लेकर विपक्षी पार्टियां जो है वो लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं कि इस वक्त Jammu Kashmir में भाजपा जो है वो चुनाव करवा करवाने के लिए जो है वो तैयार नहीं। अध्यक्ष जी, कल एक बड़ी बैठक दिल्ली के अंदर आयोजित हुई है जिसमें अध्यक्ष साहब जेपी नड्डा जी भी मौजूद थे, आपकी पूरी टीम मौजूद थी Jammu Kashmir की। किस तरह से देखते हैं, क्या मुख्य बिंदु रहे हैं चर्चा के?
ये हमारी ऑर्गेनाइजेशनल मीटिंग थी, चूंकि भारतीय जनता पार्टी एक National पार्टी है और हमारा हेडक्वार्टर हमारे National कैपिटल दिल्ली में है। बहुत बार हमारे सीनियर लीडर्स National लेवल के यहाँ कार्यक्रमों के लिए, मीटिंग्स के लिए आते हैं और वहीं कई बार स्टेट के जो लीडर्स होते हैं उनको अपने जो National पार्टी हेडक्वार्टर है वहाँ मीटिंग्स के लिए जाना होता है। पूरे देश भर से अलग-अलग स्टेट्स और यूटीज़ के लीडर्स आते हैं और इसी प्रकार कभी-कभी अलग-अलग स्टेट्स को लेकर भी मीटिंग्स होती हैं। तो ये एक हमारी नॉर्मल, एक रैंडम प्रक्रिया की एक बैठक थी जिसमें पार्टी के जो ऑर्गेनाइजेशंस को बढ़ाने की बात हुई, पोलिंग बूथ, शक्ति के अंदर, गांव-गांव के अंदर पार्टी को मजबूती की बात हुई, आम लोगों के साथ बेटर कोऑर्डिनेशन एंड कोऑपरेशन की बात हुई, लोगों के मसाइल हल हों उसके लिए बात हुई। बहुत सारे लंबित मामले हैं, लॉन्ग पेंडिंग इश्यूज हैं, उनके समाधान को लेकर हमने अपने राष्ट्रीय नेतृत्व, अपने जो सीनियर लीडर्स हैं, National प्रेसिडेंट साहब, होम मिनिस्टर साहब, उनके साथ बात की। और वहीं तंजीमी तौर पर ऑर्गेनाइजेशन पार्टी का Jammu के साथ साथ Kashmir में भी बढ़े, इसके लिए हमको पूरी कोशिश करनी है और इसके लिए हमको तैयारी करनी है।
आपने कहा कि बूथ स्तर पर मजबूत करना है, जो लॉन्ग पेंडिंग डिमांड्स हैं उनको फुलफिल करना है, तो क्या आपको लगता है कि जो चीज़ें बच चुकी हैं उसे अब पूरी तरह से सशक्तिकरण बनाने के लिए भाजपा जो है वो Jammu Kashmir में काम करे?
हमारी कोशिश है, हमारी कोशिश ये रहेगी कि पार्टी का ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर मजबूत हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग बीजेपी में जुड़े। जो मोदी साहब ने काम किए हैं गांव-गांव, शहर-शहर, उसका प्रचार प्रसार हो। जो विमेंस रिजर्वेशन बिल लाया गया है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। जो Jammu Kashmir में एक नए डेवलपमेंट के जो काम हुए हैं, एक नए दौर से Jammu Kashmir आज गुजर रहा है, खुशहाली, डेवलपमेंट, और ये खुशहाली और ये डेवलपमेंट आगे भी बनी रहनी चाहिए। इसको लेकर हमें तैयारी करनी है, गांव-गांव में जाना है, लोगों से मिलना है, लोगों के साथ इंटरेक्शंस हों। और आने वाले जो 2024 में लोकसभा के इलेक्शंस हैं उसकी भी तैयारी करनी है, और उससे पहले जो भी इलेक्शंस, चाहे शहरी निकाय चुनाव हों, अर्बन लोकल बॉडीज़ के, पंचायती चुनाव हों, डीडीसी हों, बीडीसी हों या असेंबली के इलेक्शंस हों, हर किस्म के इलेक्शंस के लिए बीजेपी को तैयार रहना है।
आपको लगता है कि जो विपक्ष सवाल उठा रहा है कि भाजपा जो है वो तैयार नहीं है चुनावों के लिए, चुनाव जो है वो
बीजेपी पूरे तरीके से उसकी भी तैयारी करनी है, और उससे पहले जो भी इलेक्शंस, चाहे शहरी निकाय चुनाव हों, अर्बन लोकल बॉडीज़ के, पंचायती चुनाव हों, डीडीसी हों, बीडीसी हों या असेंबली के इलेक्शंस हों, हर किस्म के इलेक्शंस के लिए बीजेपी को तैयार रहना है।
आपको लगता है कि जो विपक्ष सवाल उठा रहा है कि भाजपा जो है वो तैयार नहीं है चुनावों के लिए, चुनाव जो है वो
बीजेपी पूरे तरीके से किसी भी इलेक्शंस के लिए पूरे तरीके से तैयार है।
आपको लगता है कि इस बार जो भाजपा का स्तर है वो किस तरह से?
हम जनता के बीच में हमारे लीडर्स रहते हैं, जनता के सेवादार हैं, खिदमतदार हैं, हम पहरेदार हैं, जनता के साथ मिलकर काम करते हैं।
क्या मुख्य बिंदु रहने वाले हैं आगे?
और इसलिए जो मोदी साहब ने काम किया है, गरीबों का, ज़ईफ़ों का, बेसहारा लोगों का, हर इंसान के मददगार हैं मोदी साहब। और इसलिए हम जनता के बीच ये सारे विषय लेकर जाएंगे और चुनाव कराना इलेक्शन कमीशन का फैसला है। इलेक्शन कमीशन जब फैसला करेगा बीजेपी तैयार है।
मगर ये विपक्ष कह रहा है कि भाजपा संकेत नहीं दे रही है इस तरह से कि
बीजे देखिए, भारतीय जनता पार्टी, आपका चैनल गुलिस्तान चैनल एक National चैनल है। जब मैं स्वयं इस पर ये पब्लिक डोमेन में वक्तव्य रख रहा हूं कि बीजेपी हर इलेक्शंस के लिए पूरी तरीके से तैयार है, चाहे शहरी चुनाव हो, डीडीसी, बीडीसी, पंचायत के इलेक्शंस हो, असेंबली इलेक्शंस हो या पार्लियामेंट के इलेक्शन हो, बीजेपी Jammu Kashmir में हर इलेक्शंस के लिए पूरे तरीके से तैयार है।
एक आखिरी सवाल, एक आखिरी सवाल, मुख्य तौर पर जो इस वक्त मुद्दे Jammu Kashmir के बने हैं, तमाम डेली वेजर्स, टोल प्लाजा,
इन सभी हमने जहां जिन जिन विषयों की चर्चा करनी थी वो की है। हम जनता के सेवादार हैं, जनता की समस्याओं का समाधान हो इसके लिए हम पहले भी बात करते हैं, आगे भी करेंगे। पहले भी हमने अपने लोगों की, नौजवानों की परेशानियां दूर की हैं, आगे भी करेंगे।
सुरक्षा व्यवस्था को लेकर,
सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चूंकि कुकरनाग और रजौरी पुंछ की जो आतंकी घटनाएं हुई हैं उसको लेकर थोड़ा चिंता व्यक्त जरूर की गई है और हमें विश्वास है कि दुश्मन की हर साजिश को फेल कर दिया जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया गुलिस्तान से बात करने के लिए। तो आपने देखा कि एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए नजर आए हैं वीडियो जर्नलिस्ट दीपक जी के साथ Gulistan News से। नमस्कार।